Hello everyone, welcome again to fine art study. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि KVS interview के लिए हम अपनी तैयारी कैसे करें। बहुत छोटे छोटे स्टेप हैं, ठीक है, वो तो उनको हमें कैसे कवर अप करना है, उनको उनकी तैयारी हमें कैसे करनी है, क्योंकि जैसे कुछ मेन मेन पार्ट हैं, जैसे इंट्रोडक्शन हो गया और आपकी हॉबीज़ हो गई, स्ट्रेंथ हो गई, तो इस टाइप के जो छोटे छोटे टॉपिक्स हैं जिनके बारे में जो एग्जामिनर है वो आपसे क्वेश्चन पुटअप करते हैं, तो उन्हीं के बारे में हम बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट देखेंगे। और आप चाहें, अभी आपके पास टाइम है तो आप अपना जो है पॉइंट टू पॉइंट जितने भी यहाँ पर पॉइंट हैं वो अपने क्लियर करते जाएं। आप अपनी एक बुक बनाएं, नोटबुक बनाएं, ठीक है, उसमें आप अपना पहला टॉपिक लिखें, जैसे कि इंट्रोडक्शन लिख दिया, उसके बाद अपना पूरा इंट्रोडक्शन लिखें। और सबसे मेन बात यह है कि जो आप इंट्रोडक्शन में लिख रहे हैं उसके बारे में आपको फुल नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि आपसे जो है इंटरव्यूअर जो है तो वहाँ पर वो आपसे क्रॉस क्वेश्चन करेंगे, वो आपके इंट्रोडक्शन से ही करेंगे, ठीक है ना। वो मैं आपको आगे बताऊंगी कैसे कैसे। तो सबसे पहले जो बात आती है वो है इंट्रोडक्शन की। तो अब इंट्रोडक्शन में हमें क्या-क्या करना है वो भी, तो सबसे पहले तो इंटरव्यू जो सॉरी इंट्रोडक्शन की जो लैंग्वेज रहेगी वो क्या रहेगी, ठीक है। मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि जहाँ तक हो सके 99% आप इंग्लिश में ही अपना इंट्रोडक्शन तैयार करें। अभी आपके पास टाइम है तो आप कर सकते हैं, ठीक है। और इसके भी आपके पास दो ऑप्शन है, हो सकता है, ठीक है, कंफर्म नहीं है, हर श्योरिटी नहीं है कि एग्जामिनर जो इंटरव्यूअर है वो आपसे पूछे ही, लेकिन हो सकता है कि जो इंटरव्यू इंटरव्यूअर हैं वो, वो जो पैनल बैठा हुआ है वो आपसे खुद पूछ ले कि आप किस लैंग्वेज में इंटरव्यू देना पसंद करेंगे, हिंदी में या इंग्लिश में, तब तो आपके पास चॉइस रहेगी, ठीक है। अगर वो डायरेक्ट आपसे बोले, अगर वो इंग्लिश में आपसे बोल रहे हैं कि इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, तो आपको इंग्लिश में ही आपको अपने आप को इंट्रोड्यूस करना है। अगर वो हिंदी में बोल रहे हैं तब आपको हिंदी में करना है, ठीक है। अगर वो आपसे चॉइस पूछ रहे हैं आपकी लैंग्वेज की, तो आप बायलिंगुअल भी बोल सकते हैं, यानी कि अपनी आप जो है दोनों लैंग्वेज में, थोड़ा सा आप इंग्लिश में बोलिए, थोड़ा सा आप हिंदी में बोलिए, अगर वो आपको चॉइस देते हैं तो, ठीक है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, ये आप याद रखिएगा। उसके बाद आता है कि इंट्रोडक्शन में हमें क्या-क्या बोलना है। बहुत शॉर्ट नहीं होना चाहिए इंट्रोडक्शन और बहुत ही ज़्यादा लेंदी भी नहीं होना चाहिए। ये दोनों ही रॉन्ग इम्पैक्ट इफ़ेक्ट करते हैं सामने वाले पे। तो सबसे पहले आप अपना नाम बताएंगे, वेयर you belong, कहाँ से हैं आप, और उसके बाद आपने एजुकेशन क्या की है, ठीक है। और कुछ स्पेशल है, जैसे कि आ, मतलब किसी स्पेशल जगह से की है, जैसे आपने KVS से की है, एनवीएस से की है, तो आप उसके बारे में उसका नाम भी ले सकते हैं कि मैंने यहाँ से अपनी एजुकेशन की है। उसके बाद एजुकेशन में आ, उसके बाद अपना जो कॉलेज यूनिवर्सिटी से जहाँ से आपने जो डिग्री प्राप्त की है उस डिग्री के बारे में आप बताइए, जैसे आपने सी टेट की है, आपने बी एड की है, आपने बी एफ ए किया है, ठीक है, बी ए किया है, एम ए किया है, तो इस तरह से जो अपनी एजुकेशन है वो आप बताएं। उसके बाद आता है आपका अचीवमेंट।
मेन मेन जो अचीवमेंट हैं आपके वो बताइए कि जैसे आपने एनसीसी किया हुआ है, ठीक है, आप स्काउट गाइड वगैरह जो भी होते हैं, ठीक है, या फिर आपने कोई कंप्यूटर कोर्स किया हुआ है तो उसके बारे में आप सिर्फ उनका नाम बताएँ और हो सकता है वहीं से आपका जो क्रॉस क्वेश्चन है वो आएगा। उसके बाद आती है आपकी हॉबीज़, और तो ये सब आपको जो है बस इतना ही आप अपने जो इंट्रोडक्शन है उसमें ऐड कीजिए, ठीक है। फालतू की चीज़ें इंट्रोडक्शन में बिल्कुल भी ऐड मत कीजिए और बहुत शॉर्ट भी मत बनाइए। बहुत अगर आप लेंदी करेंगे बहुत फेक लगेगा, बिल्कुल भी जो है सामने वाला बोर हो सकता है इस, और हो सकता है वो आपको बीच में ही रोक दे। तो इससे अच्छा है कि जो मेन मेन चीज़ें हैं आप वो बताइए। उसके बाद आता है इंट्रोडक्शन से ही कि आपका नाम का मीनिंग पूछा जा सकता है। अगर वो पूछते हैं तो आप बोल सकते हैं, अदरवाइज़ अगर मान लो आपके नाम में कुछ स्पेशल है तो आप अपना जब इंट्रोडक्शन देते हैं कि my full name is this this this, तो आप वहीं पर अपना जो है नेम का मीनिंग भी बता सकते हैं। It's your choice, ठीक है। तो एक ये पॉइंट आप क्लियर कर लीजिएगा। उसके बाद आता है अबाउट फैमिली। इंट्रोडक्शन में अबाउट फैमिली बोलना इज़ नॉट कंपलसरी, मत बोलिएगा। लेकिन अगर मान लो कि आपके फैमिली में कुछ स्पेशल है, मान लो कि आपके फादर ग्रैंडफादर कोई आर्मी से हैं या फिर कुछ कोई नेवी से है या मतलब कुछ भी ऐसा स्पेशल है जो आप बताना चाहते हैं, ठीक है, तो वो तब आप अपना जो फैमिली के बारे में है वो बता सकते हैं, ओके। उसके बाद आपके भाई बहन मान लो कुछ गवर्नमेंट जॉब में है तब भी आप अपना बता सकते हैं कि हम इतने सिबलिंग्स हैं, हाँ, और ऐसे ऐसे, ठीक है। उसके बाद आती है आपकी हॉबीज़। मोस्ट important पार्ट है इंट्रोडक्शन का। हॉबीज़ कम से कम एक से दो हॉबी उनको ज़रूर बताएँ और हॉबीज़ वही चूज़ करें जो आपको मतलब पता हो, ठीक है, उनके बारे में मतलब आपको फुल इन्फॉर्मेशन हो। लाइक किसी ने बोल दिया कि क्राफ्टिंग, ओके, तो क्राफ्ट के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है, कि कौन कौन से क्राफ्ट होते हैं, वेस्ट मटेरियल से हम क्या क्राफ्ट बना सकते हैं। बाई चांस वो आपसे तुरंत बोल सकते हैं कि मान लो कि यहाँ पर ये नोटबुक है पुरानी, आप इससे कुछ क्राफ्ट बना के दिखाइए, तो आपको पेपर क्राफ्ट कुछ ना कुछ आपको आना चाहिए। हो सकता है आपको पेन के लिए बोल दे, हो सकता है ना भी बोले, लेकिन हमें जो है वो सभी चीज़ों के लिए प्रिपेयर रहना है। एक एक जो वर्ड हम बोल रहे हैं ना, उस एक एक वर्ड के लिए हमें प्रिपेयर रहना है, ठीक है। तो हॉबी यही बताइए। जैसे मान लो आपने बोल दिया कि क्रिकेट मुझे खेलना पसंद है, फिर वो पूछ लेंगे कि कौन सा ये अभी कौन सी जो मैच चल रहा है, कौन जीता, और आपको अगर उसके बारे में नहीं पता बहुत फेक लगेगा और आपका नेगेटिव जो है इफ़ेक्ट वो जाएगा। इसलिए हॉबी वही चूज़ करें जिनके बारे में आपको पता हो और आप सच में इंटरेस्टेड हो। अगर नहीं हॉबीज़ हैं तो आप क्लियरली बोल सकते हैं कि sorry sir, I don't have any hobbies, ठीक है। उसके बाद आता है आपका स्ट्रेंथ और वीकनेस।
आप अपना, अपने आप को जो है एक्सप्लोर कीजिए, अपने आप को एनालाइज कीजिए कि आप में क्या स्ट्रेंथ है, जो आपकी ताकत है, और एक आपकी weakness, at least one one आपकी स्ट्रेंथ और वन वीकनेस आपको देखनी ही है, ठीक है। तो ये आप देख लीजिएगा। वीकनेस जब भी बोलें उसके बाद आप ये ज़रूर बोलिएगा कि ये सर मेरी वीकनेस है, लेकिन मैं अभी इस पर वर्क कर रही हूँ और बहुत जल्द मैं इससे जो है ओवरकम करूँगी। ओके, तो ये पॉइंट आपको देखने हैं। उसके बाद आता है जो आपने अपना जो एजुकेशन बताई है, आपने किसी स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी जहाँ से भी आपने एजुकेशन की है, उस संस्था के बारे में आपको फुल इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। लाइक मान लो स्कूलिंग में आपने K V S, N V S या फिर राजस्थान से की है या फिर जैसे हरियाणा से की है, ठीक है, आपका जो आ, मतलब मोड कौन सा रहा है, लाइक सी बी एस ई हुआ, ठीक है, और जैसे कि स्टेट के स्कूल हो गए, तो उनके बारे में आपको फुल पता होना चाहिए। उसके बाद आती है यूनिवर्सिटी, जैसे कि मान लो कि आपने जामिया से कुछ किया है, ठीक है, आर्ट का कोर्स है, आपने जामिया से किया है, तो आपको जामिया की पूरी जो हिस्ट्री है वो पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये मोस्ट important पॉइंट है। उसके बाद आ जाता है कि आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं, ठीक है, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट या विलेज, उसके बारे में पूरा पता होना चाहिए कि इसका मीनिंग क्या है, अगर है तो, ठीक है, वहाँ पर क्या फेमस है, वो जगह क्यों फेमस है, वो जगह के आसपास कौन सी चीज़ें फेमस हैं, ठीक है, चाहे आप छोटी सी जगह से हों चाहे किसी बड़े से सिटी से हों, ठीक है, तो उन सभी चीज़ों के बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए। ज़्यादा नहीं तो कम ही सही, लेकिन होनी चाहिए। उसके बाद आता है आपका जो बायोडेटा आप जो फिल करेंगे। KVS जो है वो अपनी साइट पर एक बायोडाटा फॉर्म देता है जिसको कि आपको फिल करके ले जाना है और उस फॉर्म को आपको उसको मतलब अपने हाथ से उसको फिल करना है। बिल्कुल साफ-साफ उसे फिल कीजिएगा और उसको साफ़ कर उस सॉरी उसमें जो आप फिल करेंगे, जो भी उसमें पॉइंट आप लिखेंगे, जो भी अपनी जो डिटेल्स लिखेंगे, वो आप एक एक सही लिखिएगा, मतलब जिनके बारे में आपको पता हो, कुछ भी अनावश्यक चीज़ें उसमें मत लिखिएगा कि बाई चांस आपने कुछ भी लिख दिया उसमें ऐसे ही, ठीक है, कि हाँ चलो अच्छा लगेगा ये, लेकिन वहाँ पर अच्छा लगाने के लिए कुछ भी मत लिखना। बाई चांस उन्होंने कुछ क्वेश्चन कर लिया आपसे, क्योंकि वो क्वेश्चन में से ही क्वेश्चन निकालते हैं, तो फिर आपको ही प्रॉब्लम होगी वहाँ पे, आप जवाब नहीं दे पाएंगे तो मार्किंग आपकी ही माइनस होगी, ठीक है। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद आता है कि आपने कोई भी एक्स्ट्रा कोर्स किया है कंप्यूटर का, एनसीसी, या फिर आप कोई गेम खेलते हैं, उसकी पूरी हिस्ट्री आपको पता होनी चाहिए।
जैसे मान लो कि आपने कंप्यूटर में कोई ग्राफिक का कोर्स किया हुआ है, ठीक है, या फिर आपको बेसिक आता है, आपको इंटरनेट अच्छे से आता है, तो उन सब के बारे में आप थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत सब के बारे में पढ़िए। अभी से आपके पास एक एक पॉइंट लिखिए, जो एक एक पॉइंट लिखिए, उसके नीचे उसकी जो डिटेल्स हैं, जो हिस्ट्री है वो लिखिए, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, उसके बाद उसकी डिटेल लिखिए। ऐसे करके आप फिफ्टीन डेज़ हैं, आप इजीली अपना जो टारगेट है वो कंप्लीट कर सकते हैं। एटलीस्ट बेसिक टारगेट तो आप अपना कंप्लीट कर ही लेंगे, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद अगर आपको गेम के बारे में ज़्यादा नहीं पता है तो बेहतर है जो चीज़ आपको नहीं पता वो आप ना बोलें वहाँ पर। उसके बाद आती है डेमो टीचिंग की। अब डेमो टीचिंग में आपकी दो चीज़ें हैं, ठीक है। आ, ये वैसे तो डेमो टीचिंग सभी के लिए है, ठीक है, लेकिन मैं ड्राइंग की बात कर रही हूँ। सबको पता है, चाहे आप किसी भी, चाहे आप प्रैक्टिकल सब्जेक्ट से हों, चाहे आप नॉन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट से हों, टीचिंग आपको सभी को करनी ही, वहाँ पर करनी ही पड़ेगी। तो देखिए टीचिंग तो आपको करनी ही पड़ेगी। तो हो, वो आपको या तो अपने मन से कुछ टॉपिक दे देंगे, ठीक है। आप, आप पीआरटी के स्टूडेंट हैं तो आपको वो कुछ भी टॉपिक दे देंगे, किसी भी सब्जेक्ट्स का, मैथ का, कि मैथ में आप परसेंटेज पढ़ाइए, या फिर ईवीएस का कोई टॉपिक दे देंगे कि जैसे कि आप वाटर पढ़ाइए, ठीक है, एनवायरनमेंट पढ़ाइए, या फिर जैसे हिंदी में कुछ दे दिया आपको, या फिर पोएम, पीआरटी के लिए पोएम इज़ मस्ट, ठीक है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। बात करते हैं हम ड्राइंग की। ड्राइंग में आप दो चीज़ें करके जाएं। सबसे पहला तो आप पढ़ाने का तरीका, ठीक है, पढ़ाने का तरीका मतलब कि आप कैसे पढ़ाते हैं, क्लास में जाएंगे उसके बाद क्या करना है आपको, ठीक है ना। तो उस तरह से अगर वो आपको ये डायरेक्ट ये भी बोल सकते हैं आपको कि आप मान लो कि क्लास फोर्थ में हैं और आप आपको बच्चों को पढ़ाना है, तो आप कैसे पढ़ाएंगे, या तो अपना टॉपिक भी दे सकते हैं कि मान लो कि आप बच्चों को आ, कुछ भी लाइक काइट बनाना सिखाइए, ठीक है, फर्स्ट क्लास के बच्चे हैं, आप काइट बनाना सिखाइए, आप कैसे सिखाएंगे, वो आपको ये भी बोल सकते हैं। तो वहाँ पर आपको क्या करना है, वहाँ पर आपको प्रॉपर क्लास लेनी है। इमेजिन करना है कि सामने जो पैनल बैठा है वो आपका स्टूडेंट है और आप क्लासरूम में हैं, ठीक है। वहाँ पर आपको बोर्ड अवेलेबल होगा, चौक या फिर मार्कर कुछ भी अवेलेबल होगा। आपको सबसे पहले वहाँ पर डेट पुट करनी है, क्लास पुट करनी है। उसके बाद आपको जो अपना टॉपिक है, ठीक है ना, जैसे काइट, तो आपको काइट पुट करना है। उसके बाद आपको नॉर्मल कन्वर्सेशन करनी है बच्चों के साथ, जैसे भी आप पढ़ाते हैं तो उसकी प्रैक्टिस आप कीजिए कि आप बच्चों को कैसे पढ़ाएंगे, ठीक है। ये तो हो गई हमारी टीचिंग की फर्स्ट थिंग। उसके बाद सॉरी उसके बाद आती है हमारी सेकंड थिंग, वो है ड्राइंग। वहाँ पर आपको इसी तरह से टीचिंग की तरह ही दो ऑप्शन दे दिए जाएंगे कि आप या तो वो बोल देंगे कि आप जैसे हॉर्स बनाकर दिखाइए, ठीक है, तो आप जाएंगे और डायरेक्ट वहाँ पर जो हॉर्स है वहाँ पर जो भी मीडियम वहाँ पर अवेलेबल होगा, जैसे चौक या फिर पेपर पेंसिल या फिर आपका मार्कर, तो उससे आप अपना जो ड्राइंग है वो जो उन्होंने बोला है आप डायरेक्ट बना देंगे।
That's it ठीक है? या फिर अगर उन्होंने ये बोल दिया कि आप कुछ भी बनाकर दिखाइए तो अब तब आपको आपको जो बेस्ट आता है वो आप ब्लैक बोर्ड पर बना दीजिए, ठीक है? लेकिन एक ड्राइंग वैसे तो आपको सभी की प्रैक्टिस कर लीजिए अच्छे से, और उसके अलावा एक आप एक चीज़ ऐसी पकड़िए जो आपको बेस्ट आती है, ठीक है, ताकि अगर वो आपको चॉइस दे तो आप वो बना सकें। तो टीचिंग की भी प्रैक्टिस कीजिए और अभी जो ड्राइंग है, ठीक है, बर्ड हो गया, एनिमल हो गया, लैंडस्केप हो गया, या फिर कोई ऑब्जेक्ट हो गया, स्केचिंग हो गई, तो इन सब की आप प्रैक्टिस कीजिए। उसके बाद आती है हमारा जो पोर्टफोलियो होता है वो, ठीक है, ये आर्ट के लिए है। पोर्टफोलियो अपना लेकर जाएँ, पोर्टफोलियो तैयार कर लें जिसमें आपका जितना भी वर्क है वो आप लेके जाएँ। अगर बड़ी सीट हैं तो उनको अच्छे से माउंट करके, उनको कवर अप करके आप लेके जाएँ। कैनवास है, अच्छी बात है, कैनवास भी लेकर जाएँ। आप जो वहाँ पर ले जा सकते हैं आप लेके जाएँ। जो पोर्टफोलियो है वह कटा फिटा ना हो, ठीक है, शीट्स आपकी मुड़ी हुई ना हो, अच्छे से उन्हें जो है कैरी करके लेके जाएँ। अगर आपकी कोई शीट है, आपका वर्क अच्छा है लेकिन मान लो वो फटी हुई है, मुड़ी हुई है, तो बेहतर है कि आप वो ना लेके जाएँ, ठीक है। चाहे मतलब जो आपका वर्क है वो कम हो लेकिन अच्छा हो, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। क्वालिटी जो है क्वांटिटी मैटर नहीं करती, क्वालिटी मैटर करती है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद जो लास्ट पॉइंट है वो है हमारा क्राफ्ट का। हम आर्ट के स्टूडेंट हैं तो हमें जो है अच्छा लगेगा कि कुछ क्राफ्ट भी हम लेके जाएं, कुछ क्ले से बना हुआ, अगर आप पोट्री करते हैं तो पोट्री का कुछ बना हुआ लेके जाएं, या फिर कुछ पेपर क्राफ्ट, मतलब कुछ भी जो आप कैरी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, इनकी आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए। उसके बाद एक और जो चीज़ है वो ये है कि ये दो तीन क्वेश्चन हैं जो आप खुद के लिए प्रिपेयर कीजिए, ठीक है ना। ये हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए क्योंकि बहुत कॉमन क्वेश्चन है और हो सकता है ना पूछा जाए, लेकिन आपको पता होना चाहिए। तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है कि why do you become a teacher, आप टीचर क्यों बनना चाहते हैं। तो इसका जवाब आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही तैयार करके जाएं। एक अच्छा सा ऊपर क्वेश्चन लिखिए, नीचे जैसे अपन नोटबुक में लिखते हैं ऐसे उसका आंसर लिखिए। छोटा ही सही, दो चार लाइन का ही सही, ठीक है, बहुत ज़्यादा लंबा चौड़ा आपको ऐसे लिखने की ज़रूरत नहीं है, दो चार लाइन लिखिए, इनफ होगा, लेकिन अच्छी लिखिएगा, ठीक है ना। तो इसका एक अच्छा सा जवाब आप तैयार करके जाएं कि आप टीचर क्यों बनना चाहते हैं। उसके बाद ये पूछेंगे, KVS की संस्था है तो ज़रूर पूछेंगे कि आप KVS ही क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, why do you want to join KVS।
इसका भी जवाब आपके पास होना चाहिए, ठीक है। और इस बात का ध्यान रखिएगा, वो जिस भी लैंग्वेज में आपसे पूछ रहे हैं कोशिश कीजिए कि उस लैंग्वेज में जवाब दें। बाई चांस अगर आपसे नहीं हो पा रहा है, मान लो उन्होंने इंग्लिश में क्वेश्चन किया आपसे कि why do you want to join KVS, अगर आपको इंग्लिश इसका जो आंसर है वो इंग्लिश में नहीं आता है तो आप उनकी परमिशन लीजिए कि sir may I speak in Hindi, ठीक है। अगर आप हिंदी में कंफर्टेबल हैं और हिंदी में अपनी जो फीलिंग है वो अच्छे से एक्सप्रेस कर पाते हैं तो आप उनसे परमिशन लीजिए कि मैं हिंदी, क्या मैं हिंदी में बता सकती हूँ या बता सकता हूँ। और उसके बाद अप, आप जो है अपने जो ओपिनियन है, जो अपने विचार हैं वो आप उन्हें बताइए, ठीक है। लैंग्वेज से ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं होता, मैटर करता है कि आपकी नॉलेज कितनी है, आपका कॉन्फिडेंस कितना है, ये सब चीज़ें मैटर करती हैं। अगर आपने कोई चीज़ नहीं भी बताई है उसे सॉरी बोलिए और आप चुप हो जाइए, ठीक है, कि सर सॉरी स्किप हो गया माइंड से या हमें अभी मैं रिकॉल नहीं कर पा रही हूँ, तो ऐसे आप उनको बोल दीजिए, ठीक है। और उस बात की ज़्यादा टेंशन मत लीजिए कि मैंने ये क्वेश्चन नहीं बताया, मुझे मेरे मार्क्स कट हो जाएंगे, ठीक है ना। तो इन सब चीज़ों की तरफ ध्यान मत दीजिएगा उस टाइम, और आपको जो आता है उस पर आप मतलब श्योर रहें और अपना बेस्ट दें, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि हमें क्या करना चाहिए कुछ इन सब चीज़ों के अलावा। ये तो हमारी जो टॉपिक है वो हमें तैयार करने ही करने हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमें मतलब दिखती नहीं है, लेकिन बहुत छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो कि सामने वाला वहाँ पर आपको बिल्कुल नोटिस करता है। उन चीज़ों के आपको अलग से पॉइंट मिल, आपको अलग से मार्क्स मिलते हैं। तो वो चीज़ें हम जो है नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you.